बारिश के मौसम में आइए बनाते हैं मुरमुरे के पकौड़े, जो स्वादिष्ट तो बनते ही है और बनने में ज़्यादा टाइम भी नहीं लगता। वीडियो पसंद आए तो इसे लाइक एंड शेयर ज़रूर करें और मेरे चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और साथ ही मुझे बेल आइकन है उसे दबाएं ताकि मेरे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। तो मिक्सिंग बाउल में मैंने दो कप मुरमुरा ले लिया है। आजकल तो बाज़ार में रागी के मुरमुरे या ज्वार का मुरमुरा भी मिलता है, तो आपके पास जो भी अवेलेबल हो वो मुरमुरा यहाँ पे ले सकते हैं। तो ये दो कप मुरमुरा लिया है, उसे अच्छे से मैंने छान कर ले लिया है। अब इसमें हम कुछ वेजेस मिला देंगे। तो मैंने यहाँ पे लिया है कद्दूकस किया हुआ एक गाजर, एक छोटू सा शिमला मिर्च, उसे बारीक कट करके ले लिया है, एक प्याज मीडियम साइज़ का और धनिया पत्ता। इसके अलावा भी आपके पास जो भी वेजेस अवेलेबल है वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। दो हरी मिर्च जिसे मैंने इस तरह से बारीक काट कर डाल दिया है। आप चाहे ना तो हरी मिर्च को दरदरा पीस कर भी डाल सकते हैं या फाइन पेस्ट बनाकर भी डाल सकते हैं, लेकिन इस तरह डालने से जब आप ये वड़ा तलेंगे और ये तली हुई मिर्च बहुत ही बढ़िया लगती है। इसमें हम स्वाद अनुसार नमक डाल देते हैं और इसे अब हम अच्छे से मिक्स करके ले लेंगे। इन वेजेस में से और नमक में से पानी रिलीज़ होगा, जिससे ये मुरमुरा थोड़े नर्म हो जाएंगे। तो आपके पास जो भी वेजेस अवेलेबल हो, बीट, हरे मटर, उबले हुए मकई के दाने, पत्ता गोभी, पालक के पत्ते, मेथी के पत्ते, जो भी अवेलेबल हो वो आप इसमें यूज़ कर सकते हैं। इसे ऐसे ही खा लेंगे ना तो भी ये बहुत बढ़िया लग रहा है, क्योंकि प्याज का और धनिया पत्ता, गाजर सभी ने पानी रिलीज़ कर दिया है, नमक अच्छे से मिक्स हो गया है और हरे मिर्च भी बहुत बढ़िया सा टेस्ट दे रहा है। इसमें और एक इंग्रेडिएंट हम मिला देंगे, वो है दो टेबलस्पून दही। ये हल्का सा खट्टा दही है, आप फ्रेश दही का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बस इसे मिक्स करके हम पाँच मिनट का इसे रेस्ट दे देते हैं। पाँच मिनट बाद ये देखिए मुरमुरे काफ़ी नरम हो गए हैं, ये देखिए। अब इसमें हम चार टेबलस्पून बेसन डाल देंगे, दो टेबलस्पून चावल का आटा, ये थोड़ी सी हल्दी पाउडर डाल देंगे हम इसमें, करीबन आधा टेबलस्पून लाल मिर्ची पाउडर। ऑलरेडी हमने हरी मिर्च का इस्तेमाल किया है तो उस अकॉर्डिंग हमें डालना है। आधा टेबलस्पून धनिया पाउडर और इसे चटपटा बनाने के लिए हम इसमें डाल रहे हैं थोड़ा सा अमचूर पाउडर। अगर अमचूर पाउडर ना हो तो आप इसमें नींबू का रस भी निचोड़ सकते हैं। अब इसे हम अच्छे से मिक्स करके ले लेते हैं। मुरमुरे को अच्छे से कोट करके ले लेते हैं। इस तरह इसे हमें दबाते हुए मिक्स करके ले लेना है। अब इसे बाइंडिंग के लिए हम थोड़ा थोड़ा पानी डाल देंगे। थोड़ा थोड़ा करके ही डालना है और एक आटा लगा लेते हैं। तो आप देख सकते हैं हमारा मिश्रण अच्छे से बाइंड हो चुका है। आप आप चाहे तो इसके बॉल्स बनाकर आप इसे तल लें। जो जो शेप देना चाहते हैं वैसा शेप देकर आप इसे तल लें। तो चलिए पहले इसके शेप दे देते हैं। जो साइज़ का वड़ा आप बनाना चाहते हैं उतना मिश्रण लेकर ये देखिए इस तरह ले ले, थोड़ा सा शेप दे दे, हल्का सा मैंने दबा दिया है और फिर इस तरह इसका शेप दे दे। बस इसी तरह मैं सभी वड़े पहले बना कर ले लेती हूँ और साइड में मैंने तेल भी गरम करने रख दिया है। बस तो हमने वड़े के शेप्स दे दिए हैं और तेल भी तैयार है।
तेल मैंने अच्छे से गरम करके ले लिया है। आंच धीमी कर देंगे और बारी बारी से ये वड़े इसमें डाल देंगे। जितना इसमें फिट होता है उतना ही हम इसमें डालेंगे। वड़े डालने के तुरंत बाद इसे हिलाना नहीं है और आंच को मैंने मीडियम टू हाई फ्लेम पर रख दिया है। इसे हम अब फ्राई करके ले लेंगे। आप चाहे तो इसे शैलो फ्राई भी कर सकते हैं। इसे आप अपम पैन में भी बना सकते हैं, कम तेल में भी सिक कर ले सकते हैं। और जैसे ही ये बबल्स थोड़े बहुत कम नज़र आए तब इसे पलट देंगे और अलटते पलटते हुए ये वड़े गोल्डन ब्राउन हो जाए तब इसे हम निकाल कर ले लेंगे। काफ़ी क्रिस्पी बने हैं, ऊपर से क्रिस्पी और अंदर से soft. Perfect recipe for this monsoon. Try करना तो बनता ही है, जब बनाना है इतना आसान। मिलते हैं अगले रेसिपी के साथ। Till then bye.